मोलवंती के बाद मार्केट पे केस फ्लो बिलकुल कम हो गया और जब मार्केट पे कैसी नहीं है तो किसानों को वो कैस नहां से दे उन क्या शूरों है अभी छोटे क्रिसी यंत्र में भी GST जोड़ा जा रहा है जिससे किसानों को काफी महंगा पड़ रहा है एक प्रमुख समस्या लेबर की होती है मेरा एक सुझाओ है क्रिशी को मन्रेगा से जोड़ दिया जाए और जैसे मन्रेगा का अभी 221 रुपे रेट है और हम 300-300 रुपे लेबर को पेमेंट करते हैं उसके बाद भी हमें लेबर उप्लाब नहीं हो पाते हैं कुछ ऐसा किया जाए कि किसानों को मन्रेगा से जोड़ के 220-21 रुपे के साशन दे और बाखी उपर की राची हम किसान दे तो किसानों को भी 100-500 रुपे में लेबर मिल जाएंगे और मन्रेगा का पेमेंट भी लेबर को हो जाएगा मैं 1985 के हिसाब निकाला था तो उस टाइम धान करेट करीब दो रुपे था और डीजल करेट सवा दो रुपे था और उस टाइम यदि बाइंग केपिसिटी किसान का दिखा जाए तो बहुत जादा था उस टाइम सोना कदाम 1100 रुपे था तो उससे हम लोग कंपेर करें तो दान करेट कम से कम 60-70 रुपे होना चाहिए क्योंकि आज के लागत बहुत हो जा रहा है पिछले बार टीजादा और आप लोगों का भुपेज जी का सरकार अच्छा काम किया उससे फाइदा हुआ था आप लोगों को निशित रूप से बहुत फाइदा हुआ यह हमारा प्रतेक फशलों में मिलना चाहिए अपने जो फशल का उत्पादन आपन लेते हैं धान की समर्थन मूल हम लोगों को मिल रहा है पर अन्य जो फशल है मार्केट में हम उसका रेट नी मिल पाता है तो एक हम निवेदन था कि किसी तरह जो धान का समर्थन मूल लेते हैं उस जो बार बार 20,000 रुपए 10,000 रुपए देने की बात आ रही है इसका एक मात कारण है नोडबंदी के बाद मार्केट में केस फ्लो विल्कुल कम हो गया और जब मार्केट में कैसी नहीं है तो किसानों को कैस कहा से दे हाते में हमारे सब के पैसा है मैं अपना बताता हूं मेरे चोटे किसान परिवार से हूं मैं हमारे हम दो लाक रुपए करीब होगा मेरे खाते में चार पर बैंक जा चुका हूं मुझ दो बार पैसा निकाला 20,000 रुपए में 40,000 रुपए में अपने घर में ले ले जा के दिया हूं यह इस्तितिया 36 गड़ के किसानों की है कि नोट बंदी से क्या नुक्सान हुआ आप सबको किसी को फाइद होआ नोट बंदी से किसी को नहीं हुआ है जिस दिन नोट बंदी भी उसके अगले दिन मेरे बड़े वाले मामा खतम हुए थे हमारे पास एसी कुछ छोटे-मोटे कामों में 100-200 रूपे खर के कहते हैं बिल्कुल सचाई बात बता रहा हूं कि 500 और 1000 के नोट से और वो साधे नोट खराब हो गए हम लोगों को किन परिस्थितियों में मामा का अंतिम संस्कार किया है वो परिवार वाले ही जानते है खून के आशू रोए हैं मामा के जाने का अलग रीतिर वाजों में पैसे का खर चलग बिल्कुल रोए हैं है अभी छोटे क्रिसी एंतर में भी GST जोड़ा जा रहा है जिससे किसानों को काफी महंगा पढ़ रहा है जो पहले सस्ता पढ़ रहा था अभी 12 परसेंट मतलब से किसान तो मेरे ख्याल से 90 परसेंट किसान जो है ना वो नुकसान का ही धन्दा है उसका तो सिंग्देव जी Manifesto Committee पे हैं इसलिए मैं इनको ऐसे discussion में लाया था हमारे हमारा internal discussion चल रहा है स्वामी नातन रिपोर्ट के बारे में भी हमारा discussion चल रहा है कुछी दिनों में हम दो तीन मतलब बड़े काम किसानों के लिए Manifesto में डालने जा रहे हैं मैं समझता हूं कि आपको चारों और से घेरा जाता है प्रेशर अपर आता है एक साल पहले मैंने भारत जोड़ो यात्रा की कनिया कुमारी से हम कश्मीर तक चले हजारों किसानों से मैं मिला बातचीत की और सारे किसारे यही कहते थे कि वही सबसे बड़े उद्योग पतियों का लाकों करोर रुपए कर्जा माफ हो जाता है हमारा कर्जा माफ नहीं होता बैंक के दर्वाजे उनके लिए खुले होते हैं हमारे लिए बैंक के दर्वाजे बंद होते हैं आपने हमें बोला कि आपका ही पैसा आपको नहीं मिलता है। फ़र्टिलाइजर की बात, पेस्टिसाइड की बात, सब जानते हैं। मेरी सोच है कि किसान देश की रीर की हड़ी है। किसान भोजन देता है और किसान के बिना ये देश चलने ही। राहुल जी ने बहुत ही अराम से और सभी की बाते सुनी और सुजाओ के बारे में कहा कि मैं जितना हद सक्ट बन सकता है उसके उपर परियास करें। किसानों के इक इतितना और दान खरीदी को लेकर सरकार की कोई दीसा निद्श नहीं है उनकी ये सोच ही नहीं कि वो किसानों के उनके हग का पैसा दें चार-पांच सालों से हमने जो दबा करके रखी तिया जो एक मौका मिला कि सीधे हमने राष्टी नेतिरुत के सामने ये बात रखी है तो बिलकुल मैं राहूल गांधी जी कुछ चीज के लिए धन्यवाद भी देना चाहूंगा